नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं राजस्व लेखपाल भर्ती परिणाम की, ctet exam date की, रेलवे ग्रुप डी की नई नोटिस जारी हो गई है आज अभी थोड़ी देर पहले, और कल होगा BEd versus BTC final supreme court में। तो वीडियो को जल्दी से लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। चलिए सबसे पहले तो हम लोग बात करेंगे आप ctet की। एक नोटिस वायरल हो रही है, पब्लिक नोटिस है, तेरह तारीख की यहाँ पर डेट पड़ी हुई है सीबीएसई ctet, और ये नोटिस फर्जी है। इसमें ये बताया गया है कि जो इसकी परीक्षाएं हैं ctet की वो उनतीस तारीख से होंगी। ये देखिए उनतीस तारीख से पच्चीस तक होंगी, पच्चीस जनवरी तक होंगी। और इसको आप लोग जब वेबसाइट चेक करेंगे, सीबीएसई की हो चाहे ctet की हो या कहीं से भी आप पता करेंगे तो इन तारीखों, ये जो नोटिस है वो आपको देखने को नहीं मिल रही है। जो नोटिस आपको वेबसाइट में दिखाई देगी वो पुरानी नोटिस है और उसमें तारीखों के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है, वही दिसंबर से लेकर के जनवरी के बीच में। हालांकि ctet के बारे में मैंने दो दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों को जानकारी दी गई थी कि जिन विद्यालयों में ये परीक्षा हो रही है, जिन इंस्टीट्यूशंस में ये परीक्षा हो रही है, वो पाँच तारीख से बुक हैं, पाँच तारीख से। तो परीक्षाएँ जो जानकारी निकल करके आ रही है वो सात तारीख से या नौ तारीख से शुरू हो रही हैं या पाँच तारीख से भी हो सकती हैं। तो पाँच तारीख से सेंटर बुक है, यानी कि पाँच तारीख से पहले ctet की परीक्षा नहीं हो रही है। तो जो विद्यालय हैं, ऑनलाइन सेंटर, ये चूँकि ये परीक्षा ऑनलाइन हो रही है तो जो ऑनलाइन सेंटर हैं वो पाँच तारीख से बुक है और आपकी जो परीक्षा है वो पाँच से या सात से या नौ तारीख से जो जानकारी निकल करके आ रही है शुरू हो रही है। और बीस तारीख के पहले पहले सीबीएसई इसके बारे में फाइनल नोटिस जारी कर देगा और बहुत जल्दी एग्जाम सिटी वगैरह के बारे में भी जानकारी आपको दी जाएगी। और और मैं तो हैरान हूँ, बड़े-बड़े जो फेसबुक ग्रुप हैं, बड़े-बड़े टेलीग्राम चैनल हैं, उन्होंने भी इस नोटिस को बिना वेरीफाई किए हुए ही जारी कर दी है। तो ये गलत बात है, पहले वेरीफाई करना चाहिए। बात करते हैं DeclareUp_RESULT, देख सकते हैं आप लोग पाँच लाख चौरासी हज़ार से ज़्यादा ट्वीट हो चुके थे लगभग चार बजे तक, और उसके बाद में भी बहुत सारे विद्यार्थियों ने ट्वीट किया। मैंने भी इन छात्रों के समर्थन में ट्वीट किया था। अगर मैं यहाँ पर डायरेक्ट खोलूँ तो भी आप लोग देख सकते हैं ये अभी भी यहाँ पर ट्रेंड कर रहा है DeclareUp_RESULT। और अगर हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर भी अभी तक तो रहा, लेकिन अब हट गया है। और प्रत्येक वर्ग के छात्रों ने आज समर्थन किया था। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि आज कितने सारे विद्यार्थियों ने मेरे एक एक ट्वीट को सैकड़ों छात्रों ने रिट्वीट किए हैं। ये देखिए आप लोग, आप इस ट्वीट को ही देख लीजिए, छह सौ इकहत्तर लोगों ने इसको रिट्वीट किया है, एक सौ पचास छात्रों ने इसको लाइक किया। इस तरीके से हर ट्वीट को विद्यार्थियों ने ट्वीट किया है, declare UP result, declare group D result. ये देख सकते हैं आप लोग, ये दूसरा ट्वीट है और यहाँ पर भी बहुत सारे विद्यार्थियों ने इसको रिट्वीट किया। बात पहले रेलवे कर लेते हैं, उसके बाद में लेखपाल की करेंगे। तो रेलवे में भी बहुत सारे लगभग छः लाख से ज़्यादा ट्वीट हुए आज, और रेलवे को नोटिस जारी करनी पड़ी है। देखिए, रेलवे को नोटिस जारी करनी पड़ी है और रेलवे की तरफ से ये नोटिस जारी कर दी गई है। खुशखबरी है विद्यार्थियों के लिए कि अब ये बता दिया गया है एक फिक्स डेट कि इस तारीख के पहले पहले आप लोगों का जो परिणाम है वो जारी हो जाएगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ the result of CBT for short listing of candidates for physical efficiency test PET is currently under process and the result are tentatively scheduled to be published in the official website of RRBs on or before 24 December 2022। तो 24 तारीख के पहले पहले जितनी भी अलग-अलग जोन की जो वेबसाइट्स हैं वहां पर रेलवे ग्रुप डी का जो परिणाम वो जारी कर दिया जाएगा। जीत गए छात्र, ग्रुप डी के जो छात्र हैं, रेलवे के जो छात्र हैं वो जीत गए। और चूंकि नोटिस जारी हुई हो गई, लेकिन देखिए अंतर भी है क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी और उत्तर प्रदेश की सरकार कभी भी आंदोलन, धरना प्रदर्शन के, के लिए कभी भी कोई जवाब नहीं देती है, कुछ बोलते नहीं है, गब्बर है, गब्बर बिल्कुल जिद्दी। और जो रेलवे और जो केंद्रीय विभाग है, रेलवे तो अक्सर हमेशा रिप्लाई करता है। जब भी कोई ट्विटर अभियान होता है, बड़ा धरना प्रदर्शन होता है, तो रेलवे की तरफ से नोटिस या बयान अधिकारियों की तरफ से जारी हो जाते हैं, ट्वीट वगैरह भी आ जाते हैं। तो इसीलिए इन्होंने यहाँ पर एक जानकारी दे दी कि आप परेशान ना होइए, 24 तारीख के पहले पहले आप लोगों का जो परिणाम है वो जारी हो जाएगा। और इस नोटिस में यह भी बताया गया कि जो छात्र हैं वो लोग मिसलीड ना हो और ये सभी छात्र जनवरी में इन विद्यार्थियों की पीईटी होनी है और पीईटी के लिए ये विद्यार्थी तैयारी करें, विद्यार्थियों को कोई अतिरिक्त मौका नहीं दिया जाएगा। और बात सही भी है कि अब रेलवे के जो छात्र हैं, जितने भी रेलवे ग्रुप डी के हैं, मैंने इसका बनाया था वो कट ऑफ कि जिन विद्यार्थियों का लगभग बावन क्वेश्चन के आसपास है, बावन से पचपन के आसपास है, ये सभी विद्यार्थी फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर दें। बहुत कम समय है, दौड़ लगानी इन विद्यार्थियों को, तो ये लोग अपना तैयारी करें। यहाँ पर लिखा है कि PET which will be conducted for the short listed candidates by respective railway recruitment cell RRC of the zonal railways and are tentatively scheduled from January 2023। तो जनवरी 2023 से ही इन विद्यार्थियों की जो है पीईटी होनी। चलिए हम लोग बात करते हैं रेलवे अब लेखपाल की, राजस्व लेखपाल भर्ती की। जब से ये जानकारी मिली है कि इसकी परिणाम में देरी हो रही है, हालांकि जो जानकारी दी जा रही है यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से कि इसके जो परिणाम वो जनवरी लास्ट तक जारी कर देंगे, पुलिस जांच चल रही है, लेकिन परिणाम में देरी हो रही है, अनिश्चितता है, विद्यार्थी डरे भी हैं वीडियो भर्ती को लेकर के, ऐसा ना हो कि इन बाद में सत्यानाश कर दें सीधे कैंसिल। तो जो भी चीज़ें हों जल्दी क्लियर हों। विद्यार्थियों ने इसके लिए आज ट्विटर अभियान चलाया और मैंने भी विद्यार्थियों के पक्ष में बहुत सारे ट्वीट किए, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया दो लाख चौंसठ हज़ार ट्वीट हुए थे, लेकिन ये ट्वीट और ज़्यादा होने चाहिए थी। और मुझे लगता है केवल इसमें जो दूसरे जो छात्र हैं उन्होंने कम सहयोग किया, केवल लेखपाल भर्ती के विद्यार्थियों ने इसमें भाग लिया। और लेखपाल भर्ती में भी दो तरीके के छात्र हैं, कुछ छात्र चाहते हैं कि ये जो भर्ती ही रद्द हो जाए और जिससे जो पंद्रह हज़ार संदिग्ध हैं और बहुत सारे जो मामले इसको लेकर के भी एक बार ट्विटर अभियान हुआ था, तो लेखपाल भर्ती में भी विद्यार्थियों के दो धड़े हैं, जो विद्यार्थियों को जिनको उम्मीद लग रहा है कि हम पास हो जाएंगे तो वो विद्यार्थी इसमें ज़्यादा सक्रिय रहे और कुछ विद्यार्थियों ने साथ दिया, जिसकी वजह से दो लाख चौंसठ हज़ार ट्वीट हो गए। नहीं तो ये जो यूपी ट्रिपल एस सी में एक एक जब फार्म भरा जाता है तो जैसे वीडियो में चौदह लाख फार्म और पीईटी में सैंतीस लाख फार्म, पच्चीस लाख आवेदन, तो लाखों में तो फार्म भरे जाते हैं, लेकिन जब कोई अभियान चलाना होता तो यूपी ट्रिपल एस सी वाले आज तक टॉप ट्रेंड नहीं कर पाए हैं नंबर एक दो पर। तो ये उनको थोड़ा सा सभी छात्रों को एकजुट होना पड़ेगा। आप लोगों की संख्या उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा है, लेकिन सक्रियता चाहे वो धरना प्रदर्शन को लेकर के हो, चाहे को गार्डन में जाकर के देख लो, वहाँ पर दस लड़के ना बैठे होंगे अभी जूनियर इंजीनियर के, चाहे वो पिकअप, ये जो धरना प्रदर्शन होता है पिकअप भवन में, तो कितने कम विद्यार्थी, मुश्किल से दस पचास विद्यार्थी पहुँचते हैं। तो यही कारण है कि यूपी ट्रिपल एस सी मनमानियाँ करता है। तो अब ये ध्यान दीजिएगा कि जो भी धरना प्रदर्शन हो, मैंने भी पहले ही भी आप लोगों से हमेशा कहा है कि जब तक दो चार सौ लड़के ना हो जाया करिए तब तक आप लोग यूपी ट्रिपल एस सी न जाया करिए। और फिलहाल मैं आज का ट्विटर अभियान को सक्सेस कहूँगा, क्योंकि बहुत बड़े कोचिंग संस्थान, बहुत सारे लोगों का सहयोग के बिना ये छात्रों का स्वतःस्फूर्त एक ये अभियान था और इसके लिए बहुत कम समय दिया गया। केवल दो दिन में तैयारी, दो दिन पहले ही विद्यार्थियों को बताया गया था। मैं मुझको भी एक दिन पहले ही मैंने भी बताया विद्यार्थियों को, कल मैंने भी बताया था। और शायद अगर कुछ और बड़े कोचिंग वाले या बड़े और लोग इसमें सहयोग करते या कुछ और पहले अगर रणनीति बनी होती तो ये जो है टॉप ट्रेंड इस बार ज़रूर कर जाता। तो ये बात तो देखिए, बात तो सरकार तक पहुंच गई है, बात तो दो लाख चौंसठ हज़ार ट्वीट कम नहीं होते हैं और बत्तीस नंबर पर, तीस नंबर पर ये ट्रेंड करता भी रहा है, भले ही टॉपर न किया हो। और बहुत सारे लोगों को टैग किए गए हैं, जब किसी को टैग किया जाता है तो उसको मालूम चल जाता है। तो सीएम को टैग किया गया था, एसटीएफ को टैग किया गया था, बहुत सारे लोगों को टैग किया गया था। तो ये जानकारी तो शासन तक पहुंच गई है कि आप लोगों ने आज प्रदर्शन किया है, ऑनलाइन डिजिटल स्ट्राइक की है। फिर कुछ किया जाएगा और बैठना नहीं, छात्रों को कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। सरकार से ऑफिशियल बयान आए, जो भी करना हो सरकार जल्दी करे। अंतिम सूचना है बीएड वर्सेस बीटीसी मामले को लेकर के चौदह तारीख को इस केस की सुनवाई होनी है और चौदह तारीख है कल। बीएड रहेगा या नहीं रहेगा, विधिवेत्ताओं की माने, अधिवक्ताओं की माने, विशेषज्ञों की माने तो कल आखिरी सुनवाई हो सकती है। अगर किसी ने कुछ दांव पेच नहीं चला तो फिर कल अंतिम सुनवाई हो जाएगी। इसके पहले भी बहुत सारी सुनवाइयाँ हो चुकी हैं, लगभग प्रत्येक सुनवाई में कुछ ना कुछ आदेश जारी हुआ है, कुछ ना कुछ सबमिशन हुआ है। सुप्रीम कोर्ट में बहुत ज़्यादा समय लगता भी नहीं है। मामला प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के है। राजस्थान में बीएड के छात्रों को बाहर कर दिया गया है, वो बीएड के छात्र सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं और पूरे देश के जितने भी बीएड के अभ्यर्थी हैं वो टकटकी लगा करके इस आदेश का इंतजार कर रहे हैं। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो आपको अच्छा लगा, आपके काम का तो लाइक अवश्य कर दिया करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।